हाई गाई वेलकम बैक तो माई चानल आई होब आप लोग सब चाहा भी होंगे बहुत खुश होंगे तो आज हम मिल रहे हैं बहुत टाइम बार रहे थी लास्ट हम मिले थे मेक्सिको ट्रिप पर और उसके बाद आज मिल रहे हैं आई नो बट बीच में कोई प्लांट्स थे और कहीं गए नहीं थे तो व्लॉग बनाने ही पाई मैं एन्वेस तो यहां पर समर की शुरुवात अल्मोस्ट हो चुकी है मैं प्रॉपर समर नहीं कहूंगी बट फिर भी समर आ चुका है तो विच इस गुड तो हमारे कापी सारे ट्रिप्स हैं अभी क्योंकि समर इस ग्र में घर पर ही निकल जाते हैं तो समर यहां पर कोई स्किप नहीं करना चाहता तो समर का पार्ट फुली एंजा करना चाहिए तो अभी आप लोग देख सकते हैं अभी आप सोच होंगे कि मैंने कहां से ब्लॉग शुरू किया है तो यह हम आए हैं एक्चुली युएस में यह लॉग वीकेंड है मंडे मेमरियल डे है तो सब को हापी लॉग वीकेंड जो भी युएस में है तो यह एक्चुली समर का पहला लॉग वीकेंड है में से लॉग वीकेंड स्टार्ट होता है तो में में एक लॉग वीकेंड होता है जुलाई में होता है और सब है Canada में Canada में एक आइलेंड है ननाइमो आइलेंड जो सियाटल से काफी पास में है तो सियाटल से हम पहले वैंकूवर आए है ड्राइफ करके वैंकूवर से फेरी लेके हम यहां पर आया है फेरी से दो घंटा टू आर्स का टू आर्स टाइम है तो दो घंटा लगता है बट अ सोटा सा Airbnb लिया हुआ है मैंने उसका टूर भी शूट किया हुआ है तो प्लीज देखिये व्लॉग में तो काफी क्यूट सा Airbnb है किचन जो भी है वो सब कुछ है इसकी सबसे अच्छी खासियत हमें यह लगी इसका व्यू देखे पीछे यह पूरा बैक्यार्ड है और कितना सु तो अभी almost हम लोग ready है निकलने के लिए for our day one in Nanaimo Island तो जगह बहुत quiet है शान्त है बहुत कुछ करने के लिए नहीं है बड़ अच्छी जगह है अगर आपको थोड़ा से एक ब्रेक चाहिए अपनी डेली लाइफ से तो यह island perfect है लास्ट यह हमने Victoria Island किया था अगर आपने उसक सफ Nanaimo के लिए तो चलिए चलते हैं और यह व्यू देखिए यह व्यू के लिए हमने यह Airbnb बहुत ही सुन्दर है आप walk कर सकते हो बैठ सकते हो वो पूरा ocean view मिलता है आपको तो anyways तो चलते हैं हमारे day one के लिए और आप भी बने रहे यह और देखते हैं आज हम क्या क्या कवर क तो त्री पीपल अगर तीन फैमली मेंबर से अपके पास तो इस पर्फेक्ट साइज अगर आपके फैमली बड़ी है तो I don't think this will make sense but yes हम दो ही लोग ते तो it's fine यहां से बहुत ही कुपसूरत व्यू दिखता है यहां से बहुत ही कुपसूरत व्यू दिखता है यहां से जोटा पैसेज एरिया था जहां पर फिरिज था कॉफी मशीन था everything was good जितना आपको एक घर में चाहिए हो था इसलिए हम एर्बीन बेटर लगता है रादधल होटेल क्यों कि हाँ आप अपनी तरफ से लाइक आप अपने घर से भी खाना लेकर आपके गरम कर सकते हो तो सार आपको घर के जासा ही फील होगा ऐसा नहीं लगया कि आप होटेल में रहे हो यह चोटा सा बेडरूम था अच्छा सा था क्यूट लगा हमें और उसके उपर एक पूरा बंगलो है यह और उसके उपर ओनर वहीं पर रहते थे और नीचे एक चोटा सा रूम एर्बीन के अच्छा है तो उसके साब से विव बहुत अच्छा दिखता है तो यहां पर ओशन है तो नीचे आप वॉक करके भी जा सकते हो और काफी अच्छा सटिंग अर्रेंजमेंट डिया हुआ है आप यहां बैटके अच्छे से विव को एंजॉय कर सकते हो और बैक्याड काफी ब अच्छा दिखता हुआ है तो आप चल्दी पहुच जाओगे तो अमने विक्टोरिया में इसके पर देखे हैं बाट यह आईलेंड उन आईलेंड के कंपैरिजन में बहुत ही कॉइट है बहुत शांत है तो यह पार्क हमने विजिट के था बहुत ही सुन्दर है और देखे अब हम आये हैं सबसे पहले स्पॉट पे जो की है पियर यहां का जो हारबर है वो है बहुत सुन्दर है पीछे पार्क भी है तो वहां पे हमने काफी सारी वॉकिंग की और गुड तिंग इसकी वेदर बेटर है आज बारिश नहीं है क्योंकि कल भी जम आये थे तभी काफी बारिश थी तो काफी सुन्दर सा पीर है छोटे-छोटे रेश्टरांट्स है यहां में अभी आपको आपर लग लिखा नौट्यूर की अपको लोग लिखाते ही है तो वेल वाचिंग है फिर सी प्लेन है सी प्लेम का अभी टूर आप कर सकते हो विड़ेटी मिनिट का कुछ टूर है तो वहां घर सकते हो तो काफी सारी जिप लाइनिंग ऐसे कुछ कुछ कर सकते हो आप अच्छे से दो तीन घंटे आप यहां पर निकाल सकते हो खा के और तो अच्छा सा है और वेदर थोड़ा सा थंड़ा है अभी तक में ही है तो चैकेट क्यारी करना बहुत जरूरी है में बट अच्छा लग रहा है और वाकिंग के लिए काफी स्पेस हैं आप तो अच्छे से चल के अभी रेस्टराउंट्स खुलने में काफी टाइम है तब तक हम अराउंड का जो एरिया है वो सब एक्स्प्लोर कर रहा है और यहां पर आप चो यह वाटर देख रहे हो इसमें काफी सारे लाइक फिश हमने देखे स्पेशली स्टाफिश देखा बह बहुत कुछ है और वह अजिम अजिम देखे पानी में देखे है उच्छे पानी में देखे तो काफी अच्छ है और पानी काफी क्लिए तो झाली वेजिबल है हमने तो एर्बेन भी किया था यहां से आइधिंग 5-10 मिनिट्स के डिस्टंस पर यह विच इस गुड तो अगर आप यहां पर आ रहे हो ननाइमो आइलेंड आ रहे हो तो एर्बेन भी कर सकते हो थोड़ा सा दूर पर वो भी अच्छा लोकेशन है या फिर पीर के असपास भ यह देखे पीछे ही एक तो होटेल है यहां पर तो वह भी कर सकते हो आइधिंग वह थोड़ा एक्सपेंसिफ पड़ेगा बट अगर एकदम ही क्लोज रहना चाहते हो हारबर के तो वह भी कर सकते हो या फिर यहां से 10 मिनिट्स की डिस्टंस पर आपको थोड़ा काफी पर प्रच करने के लिए डिफिनिटल आ सकते हो तो लंच के बाद मैं अभी मिल रही हूं बीच में हमने थोड़ा सा ब्रेक ले लिया था लंच ब्रेक और फिर स्लीपिंग ब्रेक हो गया हम लोगा हो तो यहां पर अभी हम फिलाल आये है अभी शाम का वक्त है और हम लोग बीच एस्टिस पार्क में एक छोटा सा हाइक है लेक ट्रेल है और इसके यहां पर इसके बीच को आकसे करने के लिए यह वाक तो चल के जाना है बहुत ही सुन्दर सी ट्रेल है पीछे देखे पूरा सराउंड़ेड बाय जंगल है चारो तरफ और रेक रोड अच्छा सा स् पूरा ग्रीनरी है इसलिए ऐसा आपको अभी मेरे व्लॉक से लग रहा होगा कि रात हो गए बड़ रात नहीं है यह शाम का ही टाइम है बट यहां बहुत सारे लंबे ट्रीज है तो इसके लिए वो सन को लाइट को अंदर ने आने दे रहे बहुत ही लंबे तो इसके बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है बड़ अच्छा है बड़ अच्छी वाई बार यह पूरा चंगल और बहुत सारे इसके पहले भी एक पॉल देखा यह सेकंड वाला देखा और बहुत ही सुन्दर है तो देखे आगे और on the way हम क्या क्या एक्स्प्रोर करते है क्या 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 है जाए तो देखे ना दूदर है आंबियंस पूरा ग्रीन है बहुत ही तुंदर लग रहा है ऐसे लग रहा है जैसे किसी रेंफॉरस में चल रहा है क्या है कर दो कर दो कर दो कर दो कि अखुछaci लु Μट्टी लुट्डा मां झेट रचात है को विन् maior का outright had की? जै शुट इंटर्स्ट को खेड मां झेगां interpol को दुम आर्नी I'm letting a dream you whisper in my ear Lost in your eyes Lost in your eyes Lost in your eyes So we didn't go to Estris Park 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 We saw the beach from there This is a beautiful spot It's a beautiful spot It will be 10 minutes You can do a trail above it And there is a beach It's beautiful There is a wind here But it's a beautiful spot There is a whole ocean behind it And we saw one thing Usually, bunnies We've seen white color We noticed that there are black color bunnies I've put it in my blog So definitely check it out It's very cute And we usually don't see black color bunnies We've seen white color So it's very cute So it's here So I have shot it You can see So anyways Today's day was very light Not light It's a lot of places But it's a light place So it was good So if you enjoyed this day Then please subscribe to my channel Give a thumbs up to this video And I'll see you guys Soon with the next day We'll see you guys We'll see you in the next day So I'll see you in the next day I'll see you in the next day Bye bye Bye